नमस्कार, मैं Pawan Kumar, Sarpanch पंचायत हल्का Kotiarhbala. आज Saddal गांव की बात कर रहा हूं। मेरी पंचायत का एक Saddal विलेज है, वहां पर पिछले पचहत्तर वर्षों की बिजली नहीं थी और आज Saddal वासियों को बिजली का बल्ब देखने को मिला है। मैं इसके लिए भारत सरकार का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं, क्योंकि यहाँ पर पहले भी बहुत सारी सरकारें रहीं, लेकिन पचहत्तर वर्षों से किसी भी सरकार ने Saddal गांव की कोई सुध नहीं ली। आज भारत सरकार और नरेंद्र भाई मोदी जी के नेतृत्व नेतृत्व में जो सरकार चल रही है, आज उनके नेतृत्व में आज वहाँ पर बिजली का बल्ब पहुँचा है। ये इस, इसके लिए मैं पूरा श्रेय जो है नरेंद्र भाई मोदी जी को देना चाहता हूँ, अपने डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को देना चाहता हूँ, भारत सरकार को देना चाहता हूँ, यूटी प्रशासन को देना चाहता हूँ, क्योंकि आज से पहले Saddal गांव की जो लोग थे वो बिना बिजली के रह रहे थे। और जब छोटे बच्चों को जब यहाँ पे पढ़ाई करना होती थी रात को, तो छोटे बच्चे जो है दीपक की रोशनी, केरोसिन जो तेल रहता है, केरोसिन ऑयल, उसका दीपक बनाना और उसकी रोशनी में बच्चे जो है पढ़ाई करते थे। और घर के छोटे मोटे जो काम काज या तो फिर केरोसिन ऑयल अगर नहीं मिले तो जंगल से कायल के छोटे छोटे पीस करके लाना और छोटे छोटे पीस को जलाना, उन जिनको हम डोगरी भाषा में दिनी बोलते हैं, दिनियाँ जलाकर जो है ये Saddal के गांव जो है, Saddal के जो जितने भी गांव के लोग हैं वो अपना दिनियाँ जलाकर गुजर बसर करते थे। इसके लिए मैं भारत सरकार का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ और श्री नरेंद्र भाई जी, मोदी जी का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ, क्योंकि आज की सरकार के रहते ये सारा काम हो हुआ है। इसके लिए मैं पूरा श्रेय भारत सरकार को देना चाहता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।